हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल Exam Calling में स्वागत है। फ्रेंड्स, हम CDP के एक सीरीज़ जो लेके आए थे उसी में ये सेकंड वीडियो है। इसमें हम मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करते हैं। ये सारे क्वेश्चंस किसी न किसी एग्ज़ाम में पहले पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, इसलिए ये वीडियो इस वीडियो में ऐड किए गए हैं। मैं 2020 क्वेश्चंस के ये सीरीज़ लेके आई हूँ। फर्स्ट पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन वन, मानसिक विकास का संबंध नहीं है। ए, शिक्षार्थी का वजन एवं ऊंचाई, बी, तर्क एवं निर्णय, सी, स्मृति का विकास, डी, अवबोध का की अक्षमता। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है शिक्षार्थी का वजन एवं ऊंचाई। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, मनुष्य के शरीर में हड्डियों की संख्या कम से कम होती है। ए, शैशवावस्था में, बी, बाल्यावस्था में, सी, किशोरावस्था में, डी, प्रौढ़ावस्था में। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर है प्रौढ़ावस्था में सबसे कम हो जाती हैं। आगे हम इसको बताते हैं कैसे। मानव कंकाल शरीर की आंतरिक संरचना होती है। जन्म के समय नवजात शिशु में दो सौ सत्तर हड्डियां होती हैं। बाल्यावस्था में हड्डियों की संख्या तीन सौ पचास हो जाती है और किशोरावस्था में प्रौढ़ावस्था में कुछ हड्डियों के संग-, संगलित होने अस्थिकरण के कारण दो सौ छह तक सीमित हो जाती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रौढ़ावस्था में दो सौ छह हो जाती हैं। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तूफान और विरोध की अवस्था है। यह कथन है ए स्किनर का, बी स्टेनले हॉल का, सी ई ए किलपैट्रिक का, डी थॉर्नडाइक का। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर है स्टैनले हॉल का, स्टैनली हॉल का। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर, जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं हैं। ए चार, बी तीन, सी दो, डी पाँच। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है फोर ए। आगे बढ़ चलिए देखते हैं पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की चारों अवस्थाओं को। ये रही चार अवस्थाएं जिनको बांटा गया है चार भागों में। पहला है इंद्रिय जनित गामक अवस्था, दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथा है अमूर्त। फ्रेंड्स आ होगा यहाँ पे, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है फ्रेंड्स, ये चार अवस्थाएं हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, एरिक्सन के अनुसार कौन सी अवस्था में बालक अधिक पहल करता है लेकिन बहुत सशक्त भी हो सकता है, जो दोष भावनाओं की ओर ले जाता है।
ऑप्शन ए एट अट्ठा अठारह माह से तीन वर्ष, बी तीन से छः वर्ष तक पहल बनाम दोष अवस्था, सी छः से बारह वर्ष तक, डी किशोरावस्था। तो एरिक्सन की जो अवस्थाएं हैं वो बनाम करके दी हुई हैं, उसमें से ये ऑप्शन नंबर बी सही है, तीन से छः वर्ष तक पहल बनाम दोष की अवस्था। यहाँ पे पहल की बात हो रही है, यहाँ दोष की बात हो रही है फ्रेंड्स। आगे देखते हैं, मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। ए परिवार का वातावरण, बी धार्मिक वातावरण, सी परिवार की सामाजिक स्थिति, डी परिवार की आर्थिक स्थिति। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है बी धार्मिक वातावरण। मानसिक विकास से धार्मिक वातावरण का कोई संबंध नहीं है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सेवन, नैतिक तर्क की अवस्था सिद्धांत किसने स्पष्ट किया? नैतिक तर्क अवस्था सिद्धांत किसने स्पष्ट किया? ए कोलबर्ग ने, बी एरिक्सन ने, सी फ्राइड ने, डी पावलोव ने। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है कोल कोहलबर्ग ने। ओके फ्रेंड्स, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किसने किया? ए कार्ल पियर्सन ने, डी मैकडूगल ने, सी मेंडल ने, डी पावलोव ने। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है मेंडल ने। आगे बढ़ते हैं, मनोवैज्ञानिक पाव जो सिद्धांत है वो पावलोव ने अधिगम का शास्त्रीय अनुबंध अनुबंध सिद्धांत दिया था, जो कि किस पे किया था? कुत्ते के ऊपर किया था। कौन सा सिद्धांत? अधिगम का शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत किसने दिया? पावलोव ने। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं क्वेश्चन नाइन, कौन सा ऊर्जावान मित्रवत बालक का लक्षण नहीं है? ए खुश मिजाज, बी सामाजिक, सी आसानी से चिढ़ने वाला, डी ऊर्जा का उच्च स्तर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर सी है, आसानी से चिढ़ने वाला। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन है, किशोरावस्था प्रारंभ होती है। ए दस वर्ष की आयु से, बी सोलह वर्ष की आयु से, सी बारह वर्ष की आयु से, डी अठारह वर्ष की आयु से। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर है बारह वर्ष की आयु से। ये जो फ्रेंड्स आंसर दिया है ये रूसो के अनुसार दिया गया है। रूसो ने बालक को तीन अवस्थाओं की कल्पना की है। शैशवावस्था जो एक से छः वर्ष तक रहती है, बाल्यावस्था जो छः से बारह वर्ष तक रहती है और किशोरावस्था को उन्होंने बारह से अठारह वर्ष माना है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर इलेवन, पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति का संप्रत्यय किसने किया? ए कार्ल रोजर्स ने, बी फ्रायड ने, सी फ्रांसिस गाल्ट गाल्टन ने, डी इवान पावलोव ने। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर है ए कार्ल रोजर्स ने। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से किसने बच्चों में वस्तु स्थैर्य के विकास को समझने में सहायता की है? ए पियाजे, बी फेस्टिंगर, C Erikson, D Bellak. Friends question number twelve का राइट आंसर है पियाजे ने। पियाजे ने वस्तु स्थैर्य के विकास को समझने में सहायता की थी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सूर्य बच्चे के साथ साथ चलता है, उसके मुड़ने का अनुकरण करता है और बच्चे की बात सुनता है। यह कथन बालक के किस लक्षण की ओर इंगित करता है? ए पराहम केंद्रीयता, बी केंद्रीयता, सी सजीव चिंतन, डी वस्तु स्थैर्य। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर है सी सजीव चिंतन। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? A B F Skinner, B E Albert Bandura, C Noam Chomsky, D E C Tolman. Question number fourteen का राइट आंसर है नॉम चॉम्स्की, सी। आगे बढ़ते हैं। नॉम चॉम्स्की ने किस पे दिया है? भाषा में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं, यह दावा किया है किसने? नॉम चॉम्स्की ने किया है। Question number fifteen, question number fifteen है, फ्रायड के अनुसार निम्न में से कौन सी विकास अवस्था में बच्चे का अध्ययन जननांगों की तरफ होता है? ए मुखीय, बी गुदीय, सी लैंगिक, डी प्रसुप्ति। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर फ्रेंड्स लैंगिक है। लैंगिक इट मीन्स एनल। इनकी चार स्टेज कौन कौन सी हैं? ओरल, एनल, फॉलिक, जेंटल। ठीक है, चार है, oral, oral, anal, sorry oral, anal, phallic and genital. आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा बच्चों के हेतु वेक्सलर बुद्धि मापनी का एक निष्पादन मापनी है? ए अंकगणितीय, बी संदृश्यता सामान्य समानता, सी शाब्दिक तर्क, डी चित्रपूर्ति। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर फ्रेंड्स चित्रपूर्ति है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बाल मनोविज्ञान का सिद्धांत प्रारंभ में चार से पाँच वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। ए मनोविश्लेषणात्मक, बी व्यवहारात्मक, सी क्रांतिक अवस्था समूह, डी संज्ञानात्मक। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर फ्रेंड्स ए है, मनोविश्लेषणात्मक। Question number eighteen, a biographical sketch of infant किसने लिखी है? A Pierre, B Shin, C Darwin, D Stern. Question number eighteen का राइट आंसर है डार्विन ने दिया है। आगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मानकीकृत परीक्षणता परीक्षण का अर्थ है ए विश्वसनीयता, बी वैधता, सी मानक, डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का राइट आंसर है उपरोक्त सभी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किन मनोवैज्ञानिकों के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? ए कॉल्सनिक, बी पियाजे, C Skinner, D Hurlock. Question number twenty का राइट आंसर है स्किनर। ठीक है friends, thank you for watching this video. Friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्सों के साथ शेयर करें। फ्रेंड्स, आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और अगर आपकी कोई क्वेरी हो या कुछ आपको मुझसे कहना है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कहें। Thank you friends, have a nice day.